हेलो एप्रिवान कैसे हो आप सब और सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दू कि यह कोई व्लॉग नहीं है यह मैंने बहुत टुकडो टुकडो में वीडियो बनाया वह था एक टाइम पे कि मैं यहाँ पर क्यों हूँ कैसे क्या हो गया है अपडेट देना है कि मैं वीडियो क वीडियो वगएर पोया मैं बोल भी नहीं पारी हूं यह देखते हैं क्योंकि मैं इसको देखना ही नहीं चाहती थी और यह सिर्फ मैंने इसलिए शूट किया हूँ था कि यह जो पल हम जी रहते हैं उस टाइम यह बहुत खराब पल था और मैं उसको याद नहीं रखना चा करके अभी वह कुछ देर के लिए मेरे हाथ मेरे गोद मेता भी आप देख सकते हो दूसरे हाथ से वीगो एक और हाथ में चला गया है उसका मतलब मैं क्या बता हूँ रात में वीगो हटा देता था और नेक्स मॉर्निंग उसको दूसरा फिर से वीगो लगता था ऐसे करके दोनों आत में पांच बार चार बार वीगू लगा है मैं बता नहीं सकती में मेरे बच्चे ने बहुत जादा सहा है और आप प्लीज यह जो पूरा वीडियो देखना जरूर और यहां पर फिल्टर लगा के मैं दिखा रही हूं क्योंकि इमाम का चेहरा देखने लाइग नही वह बहुत जादा उसके तकलीफ थी और बहुत जादा उसके चेहरे पर दाने वगारा निकलेते हैं अभी मैं आपको विदाउट फिल्टर यहां पर देखो दूसरी जिगह पर लग गया है देख रहा है वीगो तो ऐसे करके उसका बहुत जादा मतलब वह था तो मैं आपक आई में भी विडियो मेरे ऐसे एर्रेगूलर रहने वाले है क्योंकि इमाम की तबियत पहले से काफी बटर हो गई यह घर आ गया है तो क्या एक पूरा मसला मैं आपको आगे विडियो में दिखाऊंगी बताऊंगी तो पूरा विडियो जरूर देखिएगा मेरे यह वाला अपनी दुआएं जरूर भेजिएगा इमाम के लिए बहुत सारी वो बाय कर रहे हैं कह रहा है अमा विडियो न बनाओ तो बस यहां पर हम लोग के तीन चार दिन कुजरें कैसे गुजरें हैं ना खाने का कोई होश्ता ना सोने का माम के अब पापा लेटे हुए पीछे ब बिल्कुल भी मोड में नहीं कि मैं कुछ बोलूं बड तो गिव यू अपडेट मैं यह विडियो बना रही हूं तो अवास क्लिया रहा है तो मैं यह तो मूर से बोलन ही निकल रहा है तो अच्छा तो हिलाल सब को रमजान बहुत-बहुत-बहुत-मभारक मैंने कोई भी प भी जो पोस्ते नहीं किया है और मैं भोट-थे से परेशान हूँ मैंने अभी जिसे आपने स्टार्टिंग में देखा होगा कि मेरा हम्हां थे थी मत्या अदो का इमाम कुर बहुत ज्युदा तक्लीफ है और फॉक Talk देर्श भी ठीक नहीं है और अच्नी अभी थे अवो पर है लेकिन feeling much better और लास्ट में इस पार के रमजान के लिए इतना जादा एक्साइटेड थी मैं बता नहीं सकती मैं कितिना जादा एक्साइटेड थी बट कोई बात नहीं लास्ट इयर मेरे साथ ऐसे वह था लेकिन लास्ट इयर मैं थी हॉस्पिटल में अगर आपको यादो मैंने एक अपडेट भी डाला था एक एक मिनिट का कुछ कि मैं हॉस्पिटल में हूँ बिदर मुझे बताना पड़ता है कि मैं एक्टिव नहीं रहू कि मैं हॉस्पिटल में थी और मेरा उपरेशन लगा हुआ था लेकिन रम्दान स्टार्ट हो चुके थे तो जो भी एक-दो मुझे स्टार्टिंग मेले थे मैंने वह सारे मनलब रोजे रख लिये थे एक-दो जो भी थे मुझे लिए उसके बाद तीसरे और चौते में मेरा अपरेशन था उसके वाद से तो पॉसिबल ही नहीं था तो मैंने नहीं रख पाई थी और नहीं कुछ नमाज वगएरा कुछ भी अच्छे से नहीं हो पाय था ना तरावी मेरी सब छुच थी वो भी सब छूड गई थी और इस बार मुझे लगता है कि मैंने वो मेरे साथ ह में ज계ं रहीं किया था लेकिन अपना मैं इस बार कर रहीं है क्या कि इस बार बात बच्चे पर हम समझ सकती है हैं बच्चा फर्शान होता है टो कैसा लगता है अम लों सोचते है ना माबाब को हो जाए जो होना है मैं फूर्शों को खूँ अव initi kardeşimन वीं खेसे फीटेश त यह लग होती है वह आ गए तो बहुत अच्छा बैठाई बाते कर रहा है इस ताम तो मैंसको कामरे पर नहीं दिखांगी तो देखने लाइक नहीं अभी वह उसके बहुत चहरे पर सबकुछ इसके रैशेज वरायर आगए तो नहीं एच्छा लग रहा है इसको मैं नहीं तो बस आप लोगों से यह कोंगी कि दूआ करिए का मेरे बेटे के लिए और उसकी सेहत के लिए कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए मैं जल्द से जल्द अपने काम पर वापस लॉट सपूँ अब बहुत सारा पेंडिंग वर्क है जो मैं बताने सकती हैं मैं अभी सब कुछ साफ किया है पीछे और अब देना तो है यह काम लिया है अगर तुम्हें देना तो है यह मैंने तीन चार दिन की वैसे भी चुटी मार ली है बट अब नहीं मुझे काम करना है तो हां रमजान सब्सक्राइब करना है और मेरी तरावी भी चूट चुकी है और पहला रोजा भी बहुत ज़्यादा मैं तकलीफ में इस चीजों को सोच कि मैंने सोचा नहीं तहीं सब को मैं इवें प्री रमजान व्लॉग भी मैं बनाऊंगी आपके साथ शॉपिंग का एन एवरिटिंग उसकी लिस्ट मैं आपको दिखाऊं मेरे पास लिस्ट पूरी बनी रखी है लेकिन इस अब होई नहीं पाई कि रमजान जब आज पहला रमजान है मतलब जब मैं शूट कर रही हूं मेभी अज ये शाम तक चला जाएगा वीडियो या कल सुबा तक तो उससे तीन दिन पहल मुझे नहीं पता कि कैसे कोई भी जो व्लॉगर होते हैं वो कैसे हॉस्पिटल में जाकर व्लॉग कर लेते हैं जब कोई आपका अपना इतना खास बिमार हो तकलीफ में हो तो आप उसको व्लॉग कैसे कर सकते हो मुझे मैं नहीं पता मैंने बहुत सारे प्रिग्नेंसी दे पर और मैं उसका व्लॉग बनाओ जाके बेटा तुम्हें कैसा फील हो रहा है मैं तुम्हारे साथ हूं इस बुल्शिट में किसी को बोल ले रही हूं मतलब मैं उनकी हरकत देख तो बहुत जोदा वह कैसे कर लेते हैं और अगर कर लेते हैं तो मैं उनसे जानना चाहँगी कि चैसे कर लेते हैं मुझे नहीं पता कि हिन फिचर मैं कभी करूंगी कि नहीं करूंगी मतलब मुझे पता है कि अगर तकलीफ में हुई तो मैं अपना खुद का व्लॉग तो बनानी पाऊंगी और ज़ो रहाए बाद मेरी हस्बं की तो आप लोग को पता है वो कभी और मैंने अपने हस्बंड से बोला कि आप मेरी डिलूवरी का व्लॉग बना दो और मैं से तड़ा परियों आप दिखा हो तो आइ थिंक वो मुझे जापड मरना रसीब प्रिफर करेंगे बट मेरा व्लॉग बनाना तो कभी प्रिफर ने करेंगे अधाय बना बना करेंगा जब करेंगे फीर प्रिफब करेंगे अपने हाथों में लिए नहीं थापड़ नहीं थापड़ बड़ीया कोई अपनी पहली डिलिवरी में या पहली प्रिगेंसी में सहाकता है मैं我是 full support में हूँ pregnancy vlogs के प्रीजनसी के क्या प्रेगनिन्सी करुंगा रही है क्या कर रही है negócio उसके क्या तकलीफे आहे हैं उससे वो कैसे overcome कर पारी है वो सब समझ में आता हूं उसे बहुत लोगों की help हुथ हुथ है किसी कोई हेल्प नहीं होती यह तरीके का बहुत कंदा लगता है यार इसको बंद करो यूट्यूब यूट्यूब को तो कभी इमसे चीजों के लिए हामी नहीं बननी चाहिए फिलाल और हां ठीक है मैंने तो अब मैंने बहुत सारे व्लोग ऐसे देखे हैं जो मतलब अपना क कि इसी चीज का बंद कि कुछ क्जीजें बहुत जादा प्राइवेट होती है बहुत परस्नल होती है विई यूट्यूबर बेंग सोचल मीडिया इफ्लूएंसर मुझे पता है हम लोग की लाइफ पब्लिक होती है लेकिन इतनी पी पब्लिक नहीं होती है कि हम लोग फिर बेडरूम में भी कैमरा लगा दिया और हजबन के साथ जो है चाहे वीडियो डाला पूरो यूटूब पे क्यों नहीं डालते कोई लोग डाला पूरो बसे अब तो यह सब भी होने लगा है यह सब भी मैंने सैमली व्लोग के नाम पे यह सब भी चीज़े बहुत सारी देखी है यूटूब पे तो या तो बस यही था मेरा आज का अपडेट और व्लोग कि मैं इमाम की तबिया ठीक होने के बाद यह थोड़ा अचा से कॉंटिन्यू कर पाऊंगी लेकिन हाँ जो मेरे बचे हुए हैं उनको तो मैं डालती रहोंगी कि मुझे देने हैं ब्रांड को और दूसरी चीज़ी है कि मेरे बहुत सारे एडिटिट भी रखे हुए हैं वो भी आते रहेंगे तो तो अब मैं आप से मिलोंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में होपुली जल्दी बस दूआ करना इमाम जल्द पे लोड़ पाँ ठीक है तो तो ड़ीज वीडियो भाए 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 भाए